बिस्मिल्ला अर्मान रहीम on the demand of reminiscing from रामबन जमोन का स्पीर टिगनेटी की प्रप्लम है समय स्वेशन ओप सीरी से साइन स्क्वेर अलफा प्लस साइन स्क्वेर 2 अलफा प्लस साइन स्क्वेर 3 अलफा प्लस अण स्वान अप्ट अन्ट टरम्स तो इसमें सारे टाइम स्क्वार्म है तो इंगल में कितनी टाइम सो जाएं कोई प्रॉल्म नहीं है जिस पेर हो उसको हमें अठाना है तो इसके लिए सबसे पहले तो ऐसा फार्मॉला में ढूना होगा जिसमें स्क्वार हटके एंगल में कितनी भी टाइम सुझा कोई प्रॉब्लम नहीं तो इसके लिए हमें ध्यान आ रहा है फार्मला कॉस टू एका जिसमें साइन की फार्म में जब इसको हाफ एंगल में लिखते हैं तो यह बैलू आती है बन माइनस टू साइन स्क्वार ए यानि हमें साइन की स्क्वार की बैलू निकालना तो कॉस बारे ट्रम को इस तरफ ले जाएंगे तो यह पिलस से माइनस हो जाएगा कॉस टू ए इससे हम साइन स्क्वार की बैलू निकाल सकेंगे और टू से इंटू हो रहा था तो जाके राइट हैं साइड में डिवाइड हो जाएग करते हैं पूरी सीडिस के साम है साइन स्क्वार अलफा और इस सभी टर्म्ट को हम साइन इस वाले फार्मूली के यूज करते हुए कॉस में कर देंगे ताकि देख रहे हैं कि इस पैर यहां पर जिता अब इस पावर में नहीं है और एंगल जो है ट्राइस हो गया तो ट्राइ सबसे पहले इस फार्मिले के यूज करते हुए हम लोग चेंज करेंगे तो वैलू आ जाएगी बन बाइटू मैनस बन बाइटू पास नहीं देखें एंगल यह था तो टू ही हो गया अलफा है तो टू अलफा हो जागा सॉरी और इस साइन स्क्वार को इसी तरह के से में एंटू कॉस यहां पर टूल्फा है तो त्वास कर देंगे फौर अलफा कर देंगे प्लास बन बाइटू मैनस बन बाइटू इन डू कॉस और बन देखा फार रिटू तो डू हो रहाए है। और इसमें फस्वाला जो टर्म है हर एक टर्म में 1 x 2 है तो इन सभी और ये हैं N times है ट्रम तो हरेग में यह न बयाइं टाइमस होगा न बैट्व होगा तो इस टर्म कां नवाइड टू लग करेंगे अगर दो बार होता तो ट्वार होता थो यह एंड टाम्स है तो इन टाम्स है तो इनका का सम हो जाएगा N टाइमस बन बैटो मैनस बन बाइटो हीनटो और यह गुग सीडीज है यह देखर है कि कॉसा-कॉसाइन सीरीज है और इसका प्सहाम सी प्लस आई-इस मैंतर से भी निकाल चकते हैं लगनि हाँ पर हम फार्मुले के यूज करके निकालेंगे जिस फार्मुल है यहां पर is नहों को प्यांस suburbs क्त informação सë बीटार करते हैं तो हते हैं लिए आसे इस से पहले बाले है और पार्मुले का हमारा लग से डिनौत करते हैं और यजो फार्मुले का छिसल फ्ली वह हमारा इतना होता है वह एक उड्रपांव करेंगे मेड़िग जाय كटाण फार्मूला क्या होता है उसको में लिखके फिर यहां अपलाई करेंगे यह सीरीज का सम एस के बराबर चल ला है फार्मूला क्या होता है कॉस अलफा बिलस कॉस अलफा बिलस बीटा प्लस कॉस अलफा बिलस टू बीटा यह एक साइन को साइन सीरीज है अप टू एंट टाम सो यहां पर हमने जो स्वाइब करना था यहां पर छोड़ दिया है और अल्फा-वीटा भी बता दिया लेकिन यह कहां से आल्फा-वीटा वह हों यहां से बता रहा है कि इसका फार्मुला क्या होता है कोसाइल सीरीज है तो कॉस आएगा होता है अलफा पिलस एन मैनस वन इंटो वीटा वाई टू इंटो साइन एन वीटा वाई टू अपान में साइन वीटा वाई टू इस फार्मूले का हम लोग यहां पर यूज करेंगे और यहां इसके अलफा की वैलो पारी इस सवाल के आपने जो सीरीज से सीरीज कसम निकालना था ऐस कहा गया करेंगे पहले से था यह अब यहां से हम लोग यह वाला फार्मूलाग अपलाई करना है तो इस फार्मूले को लिखना है और बस हमें बेलो यह अपने इस फार्मुले के according जो है इस question के according है वो डालना है फार्मुला ये use करना है और बेलू अपने question के according डालना है यानि cos alpha, alpha के हमारे जो alpha है यानि first angle जो है वो 2 alpha है plus n, number of term n ही है और अपार में 2 है, beta into में है तो beta हमारा ये इन दोनो term का जो angle का difference है 2, 2 alpha है जो हम उपर यहाँ पर लिखके बता चुके हैं और फिर इसके बात में है break it close और फिर into में है sign n, beta की value या स्वाई 2 alpha है अपान में 2 और whole अपान में ये फार्मुले में देखे क्या है, sign beta by 2 sign beta की value 2 alpha की बराबर में 2 alpha है अब देखना है कि 2 उपनी चाहिए cancel हो रहा है, इनको cancel करते हैं तो हमारी जो series का sum चल दा था हो आचोका n by 2, 1 by 2 into cos of 2 alpha plus n minus 1 into alpha और into sin n alpha whole upon में sin alpha जिस्टरी के से sum of series n by 2 minus 1 by 2 into cos 2 alpha बेकेट को लेंगे n का अंदर into हो जाएक, n alpha minus का alpha into sin n alpha whole upon में sin alpha तो यहां से 2 alpha में से alpha मैंस होके only plus का alpha बचेगा, उसको लिख लें, ऐसे सवाल तो हो चुका है n alpha थोड़ा वक्त calculation है, जो लो कर सकते है, sin n alpha upon में sin alpha तो ज्यादा कुछ नहीं किया जा सकता है, सब कुछ हो चुका है, 1 by 2 into cos, यहां से alpha कामल दे सकते हैं, n plus 1 into alpha into sin, यहां सम करना था, वो तो आ चुका है, हमारा जो formula अप्लाई किया था, बाकी calculation है, जहां तक कर सकें, कर लें, या जैसे 1 by 2 है तो कामल दिया जा सकता है, या इत